मैं दूसरे सहर में रहता हूँ तो यहां पर अहले हदीस का मस्जिद नहीं है हन्पी मस्जिद है तो यहां पर जुमे की दिन दो आजाने होती है एक खुदबा से पहले खुदबा के बाद तो जो खुदबा से पहले होता आजान तो उसको जवाब दे देते हैं और जो मुझे से सबके जमाने में एक आजान होती थी और जब जब जरूरत का एहसास हुआ तो उस्मान रजी आला नहों ने दूसरी आजान दिलवाई और उसकी वज़े बताई जाती है कि उस शेहर फैल चुका था आबादी दूर तक हो गई थी वहां तक लोगों को आवाज नहीं पहुंचती थी इसलिए जो असल अजान है खुत्बा से पहले वाली अजान उससे पहले आदा ये गंटा ये कुछ वक्त पहले वो अजान दिलवाते थे मस्जिद से बाहर दूर किसी जगए पर मकाम ज़ुरा एक जगे का नाम था वहां से अजान दी जाती थी ताकि लोगों को इतला हो जाए कि जुमा का वक्त करीब आ गया है और वो लोग आ जाएं तो ये जो पहली अजान का अजाफा उस्मान रदियाला हुट नहीं किया ये भी अजान ही है ये भी अजान ही है तो अगर कहीं पर किसी मस्जिद में दो अजान होती है तो दोनों अजान का जवाब देंगे आप उसमें जवाब देने में कोई कैद नहीं है कि पहली अजान का जवाब नहीं देना है दूसरी का देना है अजान होगी तो उसका जवाब आपको देना है वो चाहे पहली अजान हो या दूसरी अजान हो असल में मस्जिद असल में मस्ज़ा के से ना शेफ हमारे जिसे एहनाफ का जो तरीका है उसको वो जिक्र कर रहे हैं कि मस्जद ही में तरीके को देखिए तरीका वो अजान कब भी जाती है किस तरीके से वो तरीका हो सकता है गलत हो लेकिन दूसरी अजान बिदात नहीं है दूसरी अजान जहां पर जरूरत है वहां पर देना बलकि सुन्त है जहां पर जरूरत है अभी भी बहुत सारे गाउ दिहात ऐसे हैं जहां पर लोग खेतों में काम कर रहे होते हैं जुमा के दिन जब पहली अजान होती है आदा गंता 40 मिनट पहले अब वो जैसे अजान हुई उनको पता हो गया कि अब जुमा का वक करीब है फोरण जो है काम धाम छोड़के वो निकल पड़ते हैं तो वहाँ पर मसला थे वहाँ पर बाकाइदा सुन्नत है जहां पर जरूरत नहीं है रहे देई है इसकी वहाँ पर नहीं देना क्या जाे जाए लुमा करीब है।